कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए मुख्यमंत्री Ashok Gaholt पूरी तरीके से प्रयासरत हैं। संकट के इस दौर में उन्होंने अपनी पूरी सरकारी मशीनरी को अपने अपने स्तर पर कोरोना वायरस के प्रकोप को कम करने के लिए दिशा निर्देश दिए हैं। खास बात यह है कि हर पल की अपडेट लेने के लिए चिकित्सा विभाग की टीम के साथ साथ जनप्रतिनिधि भी अपने क्षेत्र में लगातार दौरा कर रहे हैं। शहर में कर्फ्यू और लॉकडाउन को लेकर चल रही स्थिति पर मुख्य सचेतक महेश जोशी भी क्षेत्र के साथ साथ Jaipur कमिश्नरेट में तमाम थानों में भी नजर बनाए रखे हैं और लगातार दौरा कर रहे हैं। इसी के चलते महेश जोशी अचानक श्याम सिंधी कैंप थाने पहुंचे और थाना प्रभारी जुल्फिकार से स्थिति के बारे में जानकारी ली। इस दौरान जोशी ने करीब एक घंटे तक इलाके का जायजा लिया। जोशी ने पुलिसकर्मियों को सोशल डिस्टेंसिंग में ड्यूटी करने देखकर उनकी सराहना भी की।
वायरस का प्रकोप बढ़ा, Jaipur की पुलिस ने बेइंतहा सेवा करी लोगों की। कई दिन तक तो न पुलिस वाले सोते थे, न आराम करते थे, न खुद की चिंता, और अपने अपनी जान जोखिम में डाल के, अपने स्वास्थ्य को जोखिम में डाल के पुलिस वालों ने जो Jaipur में सेवा की है, मैं पुलिस अधिकारियों को और पुलिसकर्मियों को बधाई देता हूँ। उन्होंने जिस अपनेपन से, अपनत्व के भाव से जो उन्होंने सेवा की है, बेमिसाल है। और कई दिन तक लोगों को पता नहीं लगा, पुलिस वालों ने न तो सरकार से, न प्रशासन से, न किसी से एक नया पैसा नहीं लिया। और सवा लाख के करीब खाने कई दिन तक उन्होंने, सवा लाख एक लाख पैंतीस हजार करीब खाने पुलिस वालों ने अपनी तरफ से बांटे और लोगों को तकलीफ नहीं होने दी। ये बहुत बड़ी बात है। पुलिस की जितनी सराहना की जाए कम है। अब जिला प्रशासन अपने स्तर पे लोगों की सेवा में जुटा हुआ है, तो मैं और बहुत अच्छे तरीके से जिला प्रशासन भी सेवा कर रहा है। मैं उम्मीद करके चलता हूं कि हम Jaipur के लोगों की सेवा के को तकलीफ कम से कम होने देंगे और ये जो लॉकडाउन की स्थिति और कर्फ्यू की स्थिति है, इसमें लोगों की सेवा करके लोगों को ये एहसास, ये ये उनको उनकी तकलीफों तकलीफों को भी कम करेंगे। और हम कोशिश करेंगे कोई भी व्यक्ति ये इस कोरोना वायरस की से प्रभावित नहीं।